नमस्कार दोस्तों, JOBS & CAREER में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। तो आज मैं डिस्कशन करूँगा कि एक आ, मतलब WEST BENGAL के JOB के बारे में, और वो भी मुर्शिदाबाद से JOB RECRUITMENT आया है। और ये जो JOB है टोटली देखा जाए तो मतलब हेल्थ, मतलब हेल्थ सिस्टम के JOB है, मतलब हेल्थ डिपार्टमेंट का JOB है। आप यहाँ पे खुद देख सकते हैं, यहाँ पे बताया गया कि देखिए जो JOB है वो एक्चुअली नेशनल हेल्थ मिशन के ऊपर है। और इसके ऊपर कितने वैकेंसीज है, किस तरीके से आप अप्लाई करने का मौका दिया जा रहा है, आप दूसरे स्टेट से बिलोंग करते हैं तो क्या आप अप्लाई कर सकते हैं, इतने सारे क्वेश्चन के आंसर मैं इस वीडियो के अंदर देने वाला हूँ। और कैसे अप्लाई करेंगे उसका स्टेप बाय स्टेप में प्रोसीड्यूर भी आपके साथ शेयर करूँगा। तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिए और अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लीजिएगा। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पे जो JOB का डिटेल्स है उसके बारे में बात करूँ तो आप देख सकते हैं एप्लीकेशन का जो डेट है ट्वेंटी एट ऑफ मतलब अगस्त से स्टार्ट हुआ और इसका लास्ट डेट रहेगा सेवनटीन ऑफ नवंबर सॉरी सितंबर। तो सितंबर तक इसका लास्ट डेट रहेगा, वो भी मिडनाइट तक। तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए आपको कुछ क्राइटेरिया दिया गया है। अभी देखिए last date of application fees, fees जमा करने का लास्ट डेट है सत्रह तारीख को सितंबर मंथ में, और सबमिशन करने का लास्ट डेट रहेगा nineteen of May sorry nineteen of September. और साथ ही साथ डे, मतलब date of verification of documents, इसके लिए भी डेट मेंशन ऑफिशियली वेबसाइट में दिया गया है। तो पूरा का पूरा जो डेटा है इसकी अगेंस्ट में आपको बात कर रहा हूँ। देखिए डेट ऑफ इंटरव्यू, देखिए इस JOB के लिए सिर्फ इंटरव्यू होगा और उसको पब्लिश अभी तक किया गया नहीं है, तो ऑफिशियल वेबसाइट में सारे डिटेल्स मिल जाएगा। एप्लीकेशन करने के बाद ही, जब एप्लीकेशन का क्लोजिंग डेट आएगा उसके बाद ही पता चलेगा एक्चुअली इंटरव्यू का डेट कौन सा है। तो यहाँ पे और भी कुछ बताया जा रहा है, जैसे देखिए आप candidate should apply only one times, मतलब एक बार ही अप्लाई कर सकते हैं थ्रू द ऑनलाइन। और डुप्लीकेट सबमिशन अगर करेंगे तो आपको और आपका जो सबमिशन है उसको एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा, मतलब आपको रिजेक्ट किया जाएगा। उसके साथ साथ ये भी बताया जा रहा है कि कैंडिडेट शुड, आप देख सकते हैं note that importantly files up and और इन मतलब इनकम्प्लीटेड एप्लीकेशन, मतलब आपने कंप्लीटेड नहीं किया है, कुछ फाइल को मिसिंग किया है तो आपको रिजेक्ट किया जाएगा। तो कुछ डिटेल्स दिया गया है, जैसे केयरफुली आपको फोटो जो है एंड सिग्नेचर जो है उसको जिस मेजरमेंट साइज में, जिस कैटेगरीज, किस टाइप की आपको अपलोड करने के लिए बोला गया है उसको उसी तरीके से अपलोड करना है। तो सारी चीज़ आपको ऑफिशियल वेबसाइट में जाकर करना होगा। और यहाँ पे और भी देख सकते हैं पूरा डिटेल्स यहाँ पे दिया गया है। और भी कुछ डेटा आपको मैं बता दूँ। देखिए जो प्लेस ऑफ पोस्ट है, कहाँ पे आपको पोस्टिंग मिलेगा वो यहाँ पे आपको बताया गया है। और जो पोस्ट का कोड है वो भी यहाँ पे देख सकते हैं। और टोटल जो वन वैकेंसीज है वो भी जनरल के लिए। और यहाँ पे जो टोटल सैलरी मिलेगा थर्टी फाइव थाउजेंड पर मंथ आपको सैलरी मिलने वाला है। और यहाँ पे टोटल डिटेल्स भी दिया गया है। मैक्सिमम एज लिमिट फोर्टी से फोर्टी ईयर्स तक आपका एज लिमिट होना चाहिए। और आपके इसके लिए qualification M B B S, dental, साथ ही साथ आयुष, उसके साथ nursing, life science, social science graduation complete कर चुके हैं, हेल्थ मैनेजमेंट के ऊपर कोर्स कंप्लीट कर चुके हैं, उसके साथ साथ एक साल की एक्सपीरियंस भी है किसी भी हेल्थ एंड हॉस्पिटल एडमिनिस्ट्रेशन का, तो आप ज़रूर इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए आपको कुछ शेड्यूल्स दिया गया है, आप देख सकते हैं modes of schedules, total hundred marks का टोटल शेड्यूल्स रहेगा। आप देख सकते हैं जो एग्जामिनेशन होगा वहाँ पे एमसीक्यू टाइप रीडिंग एग्जामिनेशन होगा 100 मार्क्स का, और जिसके लिए आपको 50 मार्क्स का क्वेश्चन रहेगा और वो भी एमसीक्यू टाइप, और उसके लिए 60 मिनट आपको टाइम दिया जाएगा। उसके बाद कंप्यूटर स्किल टेस्ट आपको दिया जाएगा 40 मार्क्स का, टोटल आपको इंटरव्यू के लिए 10 मार्क्स का रखा गया है। तो इस तरीके से कुछ एग्जामिनेशन डिटेल्स दिया गया है। और उसके बाद दूसरे जो पोस्ट है वो भी यहाँ पे देख सकते हैं नेशनल हेल्थ मिशन के ऊपर, इसका पोस्ट है A F H S sorry A F H C, जो मेडिकल ऑफिसर के लिए पोस्ट है। यहाँ पे भी कोड सेम है, इसके लिए टोटल एस सी के लिए वैकेंसीज है। और यहाँ पे भी सैलरी सिक्सटी थाउजेंड तक मिलेगा आपको, एज लिमिट सिक्सटी सेवन तक दिया गया है। तो एम बी बी एस आपको कंप्लीट करना होगा और एक साल की आपका आ, मतलब कंपलसरी आपको इंटर्नशिप करना होगा किसी भी जगह पे, तभी आपको काम मिलेगा, जॉब मिलेगा। और हंड्रेड मार्क्स का क्वेश्चन यहाँ पे रहेगा, एग्जामिनेशन होगा, उनमें से एटी मार्क्स बेसिक क्वालिफिकेशंस के ऊपर और बाकी पोस्ट डिग्री ग्रेजुएशन के लिए टेन मार्क्स का क्वेश्चन रहेगा और टेन मार्क्स इंटरव्यू का क्वेश्चन रहेगा। तो इस तरीके से अलग अलग वैकेंसीज है और इस वैकेंसीज को लिस्ट में आपको नीचे दे दूंगा, जाकर आप चेकआउट कर सकते हैं। अभी अप्लाई करने के लिए एक लिंक मिलेगा, जिस लिंक में जाकर आप क्लिक कर सकते हैं। आप देख सकते हैं इस तरह के ऑफिशियल वेबसाइट आपको मिल जाएगा, यहाँ पे आप जिस पोस्ट के ऊपर अप्लाई करना चाहते हैं उसके ऊपर आप क्लिक कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए डिटेल्स भी दिया गया है, रजिस्ट्रेशन के ऊपर क्लिक करना तो आपको रजिस्ट्रेशन ऑफिशियली पेज ओपन हो जाएगा। तो जहाँ पे जाकर आपको पूरा डिटेल्स को भरना होगा, नेम, आपका कोड क्या है मतलब एप्लीकेशन का, उसके साथ आपका father's name, mother's name, actually आपका टोटल डिटेल्स आपको भरना होगा, डेट ऑफ बर्थ से लेकर मोबाइल नंबर, ईमेल एड्रेस, सब कुछ भरने के बाद सबमिट कर देना होगा। तो सिंपल स्टेप है, इस स्टेप को फॉलो करके आप काम कर सकते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करना और इसी तरीके से जॉब पाना है तो चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you.